जय हिंद दोस्तों, आज हम आप सभी को इस वीडियो में बताने वाले हैं कि CISF Fireman ग्यारह सौ उनचास पोस्टों का अगर आपने एग्जाम दिया है तो यह वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाला है, क्योंकि यह वीडियो मैं उन्हीं बच्चों के लिए बना रहा हूं जो CISF Fireman ग्यारह सौ उनचास पोस्टों का एग्जाम देकर आए हैं। वैकेंसी तो बढ़ चुकी थी, आप सबको पता ही चल गया होगा, उसके लिए मैंने आप सबके लिए वीडियोज़ क्रिएट करके जानकारी दिया था। बात करें यहाँ पे करीब 1700 प्लस वैकेंसी यहाँ पर हो चुकी है। तो इस प्रकार से अब ये समझ में आता है कि 1700 प्लस का मतलब ये हो गया कि अभी तक जो बच्चे यहाँ पे ग्यारह सौ उनचास पास होने वाले थे, अब यहाँ पर 1700 प्लस बच्चे पास होंगे। ठीक है, मतलब करीब यहाँ पे 1721 बच्चे क्वालिफाई किए जाएंगे। अब यहाँ पर बड़ा मुद्दा यह निकलता है, क्या मेडिकल के लिए वैकेंसी के कितने गुने बच्चे क्वालिफाई किए जाएंगे। इसको लेकर बहुत सारे भाई परेशान हैं और आज भी परेशान चल रहे हैं, क्योंकि नोटिफिकेशन में कहीं ऐसा नहीं बोला गया है कि फाइनल में आपकी Cut off बनाई जाएगी, ऐसा कहीं नहीं बताया गया है। तो इसके अकॉर्डिंग और पिछली भर्ती के अकॉर्डिंग अगर मैं आपको सबको बताऊं यहाँ पर, तो आप सभी का रिटर्न एग्जाम में उतने ही बच्चे क्वालिफाई किए जाएंगे जितनी की वैकेंसी है। ठीक है, जितनी वैकेंसी है उतने ही बच्चे रिटर्न एग्जाम में क्वालिफाई किए जाएंगे। अगर ऐसा ना होता तो मेरी बात ध्यान सुनिएगा, समझने वाली बात है। अगर ऐसा ना होता तो ये वैकेंसी जो अभी यहाँ पे बढ़ाई गई, करीब 500 प्लस वैकेंसी यहाँ पर बढ़ाई गई थी, ठीक है, तो ये वैकेंसी जो बढ़ाई गई, इस वैकेंसी को रिटर्न एग्जाम का रिजल्ट आने के बाद बढ़ाया जाता, लेकिन ऐसा नहीं किया गया। उसमें रीजन यह निकल के आया क्योंकि बच्चे तो रिटर्न एग्जाम में उतने ही क्वालिफाई होंगे जितनी वैकेंसी है, तो इसलिए यहाँ पर रिटर्न एग्जाम का रिजल्ट आने से पहले इस वैकेंसी को यहाँ पे इंक्रीज किया गया ताकि हम उतने ही बच्चे क्वालिफाई करें जितनी वैकेंसी हो। तो जब यहाँ पे ग्यारह सौ उनचास पोस्ट आई, इसको बढ़ाकर यहाँ पे कर दिया गया, कितना कर दिया गया, सत्रह सौ इक्कीस पोस्ट। तो सत्रह सौ इक्कीस बच्चे अब यहाँ पे क्वालिफाई किए जाएंगे रिटर्न एग्जाम में। और मेरे भाई इस भर्ती में केवल ऐसा हो रहा है कि रिटर्न एग्जाम में उतने ही बच्चे पास किए जाएंगे जितनी की वैकेंसी है। बाकी हर एक भर्ती में ऐसा नहीं होता, वहाँ पे कुछ ना कुछ होता है कि हम इतना गुना पास करेंगे। कोई विभाग बोलता है कि हम रिटर्न एग्जाम में मेडिकल के लिए इतना पास करेंगे। हर जगह का अलग अलग सिस्टम है, लेकिन CISF Fireman में ऐसा सिस्टम है कि पहले इसमें फिजिकल हो जाता है, उसके बाद रिटर्न एग्जाम होता है, और रिटर्न एग्जाम में उतने ही बच्चे पास किए जाते हैं जितना की वैकेंसी रहती है। अब उतने ही बच्चे ले लेंगे जितनी Cut off बन जाएगी उतना Cut off बता देंगे, चाहे इक्यासी बन जाए, चाहे बयासी बन जाए, चाहे पचासी बन जाए, चाहे बानवे बन जाए, वो उनके ऊपर डिपेंड करता है कितनी Cut off बनाई जाती है। क्योंकि ग्यारह सौ उनचास वैकेंसी आई हुई थी, बढ़ाकर सत्रह सौ इक्कीस कर दिया गया। सत्रह सौ इक्कीस बच्चों को यहाँ पे सेलेक्ट कर लेंगे और सेलेक्ट करने के बाद बता देंगे कि भैया इतना ही हम बुलाएंगे। तो कितना बुलाएंगे, सत्रह सौ इक्कीस ही इनको ये बुलाने वाले हैं। ठीक है, तो अब यहाँ पे बड़ा मुद्दा ये उठता है कि क्या सत्रह सौ इक्कीस में हमारा नाम आएगा या फिर नहीं आएगा। एक Cut off अगर हमको पहले से पता चल जाए तो हम यहाँ पे थोड़ा तैयारी कर लें मेडिकल की।
तो मेरे भाई आपको बता दें कि अगर आप कट ऑफ को लेकर परेशान हैं ना, तो आपको यूट्यूब पर बहुत सारी वीडियोस मिल जाएंगी CISF Fireman के कट ऑफ को लेकर। कट ऑफ तो मैं मैं भी आपको बता सकता हूँ कट ऑफ इतना जाएगा, लेकिन क्या गारंटी है? गारंटी नहीं होती, ठीक है, किसी चीज़ की। अगर मान लेते हैं, अभी मैं बता दूं CISF Fireman की भर्ती आ रही है, नई भर्ती आ रही है, तो क्या आप लोग मान लोगे? नहीं मानोगे। आप लोग कहोगे कि इसकी हमें गारंटी दिखाई है, इसका कोई एविडेंस है आपके पास कि नहीं है, पहले ऐसे अपने मन से कैसे बोल सकते हो? तो मेन उसी प्रकार से यहाँ पर जब CISF खुद यहाँ पर अभी कट ऑफ डिक्लेयर नहीं किया है, तो यहाँ पर बाकी यूट्यूबर कैसे आपको बता सकते हैं कट ऑफ इतना ही जाएगा। चलो मान लेते हैं कोई यूट्यूबर आपको बता दिया कि कट ऑफ यहाँ पे बहत्तर जाएगा, ठीक है, लेकिन जब रिजल्ट आया और कट ऑफ निकल गया बयासी, तो ऐसे कहेंगे अरे होए ऐसे कैसे हो गया, ये कैसे हो गया, मैं तो बहत्तर बताया था बयासी चला गया, मतलब विभाग ने विभाग ने बहुत हाई कट ऑफ बनाया है, अब आप सबको और पढ़ना पड़ेगा, आप इस बैच को लेकर पढ़िए। मतलब उनका एक अलग जरिया है, ठीक है, वो लोग ऐसे ही करेंगे, उनको ले उनको उनके चक्कर में अगर आप सिर्फ पढ़े रहेंगे तो आप किसी भी एग्जाम को क्वालिफाई नहीं कर पाएंगे, ठीक है। आपको हमेशा अपने स्टडी पर फोकस करना है और ध्यान देकर आपको ये पढ़ना है कि आप एग्जाम देने जब भी जाओ ना, तो आप एक ही चीज़ सोचना कि हम अगर एक क्वेश्चन आपके सामने आ गया, ठीक है, तो ये मत सोचना कि हम एक क्वेश्चन नहीं करेंगे तो क्या हमारा सिलेक्शन नहीं होगा, ऐसा नहीं है। बूंद बूंद से भरता सागर। अगर आप एक क्वेश्चन कर दोगे तो हो सकता है उसी एक क्वेश्चन से आपका सिलेक्शन रुक रहा हो, अगर आप उसको कर देते हैं तो आपको यहाँ पर सिलेक्शन हो जाए। बच्चों का सिलेक्शन जो है पॉइंट पॉइंट में रुक जाता है, तो इसलिए आप सभी एक एक क्वेश्चन को बहुत ही समय देकर, मतलब कि बहुत ही सीरियस होकर आप सभी वहाँ पे हल करिएगा एग्जाम में, ठीक है। लेकिन फिलहाल अब तो आप सभी एग्जाम दे चुके हैं, फ्यूचर में अगर आप सभी एग्जाम किसी और चीज़ का देंगे तो आप सभी इन चीज़ों को ध्यान में रखते हुए दीजिएगा, ठीक है। अब यहाँ पर बड़ी बात ये निकलती है कट ऑफ लगभग कितनी रह सकती है। तो मेरे भाई अगर मैं आपको यहाँ पे अप्रॉक्स बताऊँ तो यहाँ पे वैकेंसी बढ़ने के बाद मैं बता रहा हूँ सत्रह सौ इक्कीस बच्चे क्वालिफाई किए जाएंगे, लेकिन अगर हम कट ऑफ की बात करें मेरे दोस्त तो आपका अस्सी प्लस ही रहेगा, उससे नीचे कट ऑफ रहने की कोई भी उम्मीद नहीं है। हम ये नहीं कह रहे हैं कि हर एक स्टेट का अस्सी प्लस ही रहेगा, क्योंकि वैकेंसी ग्यारह सौ उनचास थी, इसको स्टेट वाइज बांट दिया गया था, लेकिन बाद में वैकेंसी बढ़ाकर सत्रह सौ इक्यावन कर दिया गया, सॉरी दोस्तों सत्रह सौ इक्कीस कर दिया गया, इसको भी यहाँ पे बांट दिया गया, ठीक है। इसको वैकेंसी को भी यहाँ पे स्टेट वाइज बांट दिया गया है और किसी किसी स्टेट में जनरल एरिया है और नक्सल एरिया है तो उसमें भी बांटा गया है कैटेगरी वाइज। तो यहाँ पे हर एक कैटेगरी वाइज कट ऑफ अलग अलग बनने वाली है, तो इससे कुछ ट्रेड मतलब कुछ स्टेट ऐसे होंगे जिनकी कट ऑफ आपको बेहद कम देखने को मिलेगा, बहुत ही कम देखने को मिलेगा। करीब बात करें यहाँ पर साठ और पैंसठ पर भी सिलेक्शन हो जाएगा, कुछ स्टेट ऐसे भी हैं, लेकिन कुछ स्टेट ऐसे भी हैं जिनका यहाँ पे अस्सी पर भी सिलेक्शन नहीं होगा, क्योंकि वैकेंसी आपकी स्टेट वाइज आई हुई है, तो स्टेट वाइज यहाँ पे कट ऑफ भी आपकी तैयार की जाएगी। अब यहाँ पर बड़ा मुद्दा ये उठता है कि अगर रिटन एग्जाम में केवल सत्रह सौ इक्कीस बच्चे ही क्वालिफाई किए जाएंगे जितनी वैकेंसी है, तो अगर मान लो कोई बच्चा यहाँ पे मेडिकल में डिस्क्वालीफाई होता है तो क्या उसकी सीट खाली जाएगी?
वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सभी को बता दें कि अगर आप सभी तैयारी कर रहे हैं SSC GD constable तेईस की नई भर्ती की, तो आप सबके लिए बेस्ट बुक निकल के आ चुकी है जो कि चक्षु पब्लिकेशन की रहने वाली है। यह बुक आपकी तैयारी को और ज़्यादा मजबूत बना सकती है, क्योंकि आप सभी को इस बुक में अट्ठाईस सौ प्लस बहुविकल्पीय प्रश्न मिलने वाले हैं। पाँच सॉल्व पेपर आपको दिया जाएगा 2023 से लेकर 2021 तक का। 100 परसेंट आपके सिलेबस पर यह बुक आधारित है। और आप सभी को बता दें यहाँ पे जितने भी सिलेबस हैं इस बुक में काफ़ी सरल तरीके समझाए गए हैं, चाहे आपका रीजनिंग हो, सामान्य ज्ञान, मैथ या फिर Hindi या English, सभी कुछ काफ़ी विस्तार समझाया गया है और आपके पैटर्न पर यह बुक आधारित है। अगर आप सभी इस बुक को परचेस करते हैं, साथ ही में आप सभी को स्टडी गाइड मिलने वाला है, जिससे आप सभी अपनी तैयारी को दोगुनी मजबूत कर सकते हैं। अगर आप सभी इस बुक को ऑनलाइन माध्यम से परचेस करना चाहते हैं तो वीडियो के DESCRIPTION में लिंक दिया गया है, वहाँ से आप सभी इस बुक को परचेस कर सकते हैं या फिर अपने मार्केट से भी ऑफलाइन माध्यम से परचेस कर सकते हैं।
जी हाँ दोस्त, उसकी सीट यहाँ पे खाली चली जाएगी। इसको सोचकर काफ़ी सारे भाई परेशान भी होंगे कि हमने फिजिकल क्वालिफाई किया, हमने रिटन एग्जाम दिया है, तो हमको भी बुलाकर वहाँ पे सीट फुल कर सकते थे। लेकिन मेरे दोस्त, जो पहले रूल निकल के आ गए नोटिफिकेशन में, उसको बदल नहीं सकते वो लोग, ठीक है। बदल सकते हैं लेकिन वो लोग नहीं बदलेंगे तो हम कर क्या सकते हैं। तो CISF का यही कहना है मेरे भाई कि इस जितने बच्चे, जितनी वैकेंसी आई हुई है उतने ही बच्चे यहाँ पर रिटर्न एग्जाम में क्वालिफाई किए जाएंगे मेडिकल के लिए। तो मेरे दोस्त यही होने वाला है, ठीक है। 1721 बच्चे जब क्वालिफाई किए जाएंगे तो ये सारे बच्चे यहाँ पर मेडिकल देने जाएंगे। अगर यहाँ पे आपको मैं एग्जाम्पल तौर पे समझाना चाहूँ तो यहाँ पे अगर मान लो 21 बच्चे मेडिकल में डिस्क्वालीफाई हो गए, मेडिकल पास नहीं कर पाए, तो यहाँ पर केवल और केवल 1700 बच्चों का सिलेक्शन हो जाएगा फाइनल में, और यहाँ पे 21 बच्चों का जो वैकेंसी है वो वैकेंसी 21 यहाँ पे खाली चली जाएगी। लेकिन यहाँ पे ऐसा नहीं करेंगे कि वेटिंग लिस्ट जारी कर दें या और बच्चों को बुला लें, ऐसा नहीं करने वाले ये लोग, ठीक है। पिछली बार भी खाली गई थी, अब की बार भी खाली जाएगा। ये कहीं ना कहीं देखा जाए तो बहुत गलत है बच्चों के साथ, क्योंकि बच्चों ने फिजिकल क्वालिफाई किया है, दौड़ कर उसके बाद रिटर्न एग्जाम भी दिया है। हो सकता है किसी बच्चे का पॉइंट से सिलेक्शन रुक जाए तो वो बच्चों को बुला लिया जाए, ऐसा नहीं करते ये लोग, लेकिन करना चाहिए इन लोगों को। हो सकता है आगे चल के कोई नोटिस वगैरह जारी किया जाए CISF की साइड पर कि ऐसा बताया जाए कि नहीं, अगर बच्चा कोई मेडिकल में डिस्क्वालीफाई हुआ है तो यहाँ पर वेटिंग लिस्ट जारी करके और बच्चों को बुलाया जाए, ऐसा कुछ प्रावधान हो सकता है आगे तक निकाला जाए। लेकिन अभी के लिए केवल यही है कि जितनी वैकेंसी है उतने ही बच्चे मेडिकल के लिए क्वालिफाई किए जाएंगे। मेडिकल में अगर कोई बच्चा डिस्क्वालीफाई होता है तो उनकी वैकेंसी खाली चली जाएगी। ये अभी तक यहाँ पे देखने को मिला है। अब आगे कैसे क्या कुछ होता है उसकी जानकारी मैं आपको आगे आने वाले समय में प्रोवाइड करा दूंगा, ठीक है। अब यहाँ पर बड़ी बात यह है कि अच्छा ये बता दीजिए Result कब तक आएगा, क्योंकि आपको बता दें मेरे भाई कि अभी ये मंथ चल रहा है अक्टूबर का, अक्टूबर भी यहाँ पे होते होते समाप्ति दिख रहा है, ठीक है। नवंबर के सेकंड वीक, नवंबर के सेकंड वीक में यहाँ पर आप सभी का Result जो है वो जारी होने की उम्मीद है, और नवंबर के सेकंड वीक में CISF Fireman का Result यहाँ पर जारी होने के पूरे पूरे चांसेस हैं, क्योंकि इससे पहले यहाँ पे आईटीबीपी ट्रेडमैन का आएगा, उसके बाद CISF Fireman का आएगा। और जहां तक चांसेस यही बढ़ रहे हैं कि CISF Fireman का जल्दी आ जाए, क्योंकि इसमें क्या है कि अब मेडिकल होगा, बाकी अभी आईटीबीपी में क्या होने वाला है कि यहाँ पर ट्रेड टेस्ट होगा। बाकी फोर्सेस तो अलग है, लेकिन रिजल्ट तो टीसीएस ही जारी करेगा ना, क्योंकि टीसीएस ने एग्जाम लिया है। तो इसलिए मैं आपको इतना कहना चाहता हूँ कि आप सभी किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं या फिर रिटर्न एग्जाम देकर रिटर्न रिजल्ट का इंतजार कर रहे हो तो रिजल्ट का इंतजार करिए, लेकिन उसके पीछे आप समय अपना जाया मत करिए। आगे आने वाले कुछ दिन के अंदर आप सभी का रिजल्ट आपको देखने को मिल जाएगा। कट ऑफ सही देखने को मिलेगा कि आपके स्टेट का कट ऑफ कितना गया है, आपकी कैटेगरी में कट ऑफ कितना गया है, ये सारी चीज़ें आपको देखने को मिल जाएगी। लेकिन अगर मैं आपको बताऊँ तो नवंबर के सेकंड वीक में आपको CISF Fireman का रिजल्ट देखने को मिल सकता है। और रिजल्ट आने के जैसे रिजल्ट आ गया उसके करीब पंद्रह दिन के अंदर आप सभी का मेडिकल भी यहाँ पे स्टार्ट कर दिया जाएगा। तो इसलिए मैं आपको इतना कहना चाहता हूँ कि आप सभी मेडिकल को लेकर यहाँ पे तैयार रहिए। अगर आपको थोड़ा सा भी लगता है कि हमारा नंबर CISF Fireman में आ सकता है, हमें यहाँ पे मेडिकल के लिए बुलाया जा सकता है, तो आप सभी यहाँ पर लग जाइए तैयारी में, ठीक है। आप सबका सिलेक्शन जो है होने से कोई रोक नहीं सकता अगर आप अच्छी से मेहनत किए होंगे तो। अदरवाइज अगर आपको ये वीडियो थोड़ी भी अच्छी लगी हो तो वीडियो को एक लाइक करके, चैनल को एक सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑल पर जरूर प्रेस कर लें। फ्यूचर में भी इस तरीके से अपडेट मैं आप सबको इस चैनल के माध्यम से हमेशा देता रहता हूं, ताकि आप किसी भी प्रकार की संकट में न रहें, किसी भी परेशानी में न रहें, सारी सारी जानकारी आपको मिल सके इस चैनल के माध्यम से। खैर, आपसे मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक शानदार अपडेट साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।